हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू भावना जैस्वाल रेसिपी आपके लिए स्नैक्स लेकर आए हूँ जिसे आप मॉर्निंग या इवनिंग में कभी भी बना सकते हैं जिसका नाम है ब्रेड रोल ब्रेड के काफी सारे आइटम्स बनते रहते हैं तो आप इस ब्रेड रोल को बनाओंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और अब बच्चों के भी टिफिन में दो उन्हें भी बहुत अच्छा लगे इसके अंदर बहुत सारे वेजिटेबल्स आप इस रोल के अंदर भर कर और बहुत ही इजी वे में बना सकते हैं तो चलिए हम आपको step by step बताएंगे कि आप ये bread roll कैसे बनाएं और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो please like के button पर click करना ना भूले और comment करके आप बताएं कि आप इस recipe को बनाया तो कैसा लागा तो चलिए हम बनाते है bread roll stuffing में हमने यहाँ पर लिया है पाँच बॉइड आलू और ये ब्रेट के चार slices लिए हैं मसाले में नमक, लाल मिच पाउडर, जीरा, हल्दी पाउडर, धन्या पाउडर, हरी मिर्च, पाँच हरी मिर्च ले लिये हैं और धन्या के पत्ति और ये चुकंदर है जिसे हमने ग्रेट कर लिया है पचास ग्राम के करीब है और लास्ट में हमने यहाँ पर सूजी लिया हुआ है तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं कडाई को गरम कर लिया है और उसके अंदर हम वन स्पून ओयल डालेंगे और यह थोड़ा सा गरम हो जाए तो इसके अंदर हम जीरा सबसे पहले डाल देते हैं और साथ में यहाँ पर हरी मिर्च डाल देते हैं आप हरी मिर्च एकॉर्डिंग टेस्ट डालें क्योंकि यहाँ पर हम लोग लाल मिर्च भी यूज़ करेंगे और इसके बाद यह जो हमने ग्रेडेड चुक अंदर है उसे इसके अंदर मिक्स कर देते हैं और इसे चला लेते हैं साथ में इसमें नमक भी आट कर देते हैं इससे कि यह आप चुक अंदर अच्छी तरह से पक जाए फ्लेम को थोड़ा हम स्लो ही रखेंगे और साथ में यहां पर हम मसाला आड़ कर लेते हैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर धनिया पाउडर और लाल मिच पाउडर और इन सब को लेकर हम मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह से चला लेते हैं दो मिनट के लिए हमने इसे भून लिया था और यह अच्छी तरह से गल गया जैसा आपको दिख भी रहा होगा अब इसके अंदर हम लास्ट में यह आलू जिसे हमने मैश कर लिया या आप ग्रेट भी कर सकते हैं और इसे इसके अंदर मिक्स कर देते हैं अच्छी तरह से इसे चला लेते हैं और यह मिक्स कर लेते हैं इसको पूरी अच्छी तरह से और आप देखेंगे कि इसका कलर भी बहुत अच्छा हो जाएगा चारो दरफ से इसको मिक्स करने के बाद इसमें हम उपर से धन्या भी आड़ कर देते हैं और लास्ट में सबसे हम खटाई के लिए यहां पर हमने अमचूर पाउडर लिया है अगर आपके पास अमचूर पाउडर हो वो डाल दे नहीं तो चाट मसाला भी यूज़ कर सकते हैं और इसे वापस चला लेते हैं अज़र बहुत ही टेस्टी लगता है यह रेसिपी और इस तरह की स्टफिंग बना ले और बनाके आप स्टोर करके भी रख सकते हैं एक मिनट के लिए और भून लेते हैं जिससे की स्टफिंग के अंदर सारे मसाले मिक्स हो जाएंगे इसली यह बनकर बिल्कुल रडी हो गया है और अब हम गैस ऑफ कर देते हैं और बिल्कुल थंडा होने के बाद फिर हम इसके आगे की प्रोसीजर बनाना स्टार्ट करते हैं तो हमने स्टफिंग को बिल्कुल थंडा कर लिया है और इसके बाद पानी हम यहाँ पर एक बोल में ले लेते हैं ब्रेट को हमने साइड से आप देखेंगे मैंने पूरी इसके किनारी को निकाल लिया है और इसके बाद एके करके इसे डिप करते हैं और तुरनती निकाल लेते हैं और निकालनी के बाद इसमें थोड़ा सा हम स्टफing भरेंगे थोड़ा सा अपने कॉर्डिंग जितना आपको भरना है वो भरें और इस तरह इसको फोल्ड करते वे और आप बना लें सारा पानी निकल जाएगा इसके अंदर का इस तरह देखेंगे अगर आपको छोटा लग रहा है तो दो आप ले ले इस तरह थोड़ा सा लेकर और इसे थोड़ा आप शेप में दे दे आप इसके अपर कैप लगाते वे आप इसको वापस से तरह करते ये पूरी तरह से पाइंड हो यह थोड़ा सा बड़ा बन गया आपका ब्रेड रोल तो आप इसे किसी भी शेप में कर सकते हैं मैं यहाँ पर सारा राउंड कर रही हूं आप देखेंगे सारा पानी निकल गया इसके अंदर इस तरह यह सारे ब्रेड रोल को हम बना लेते हैं ब्रेड रोल बनाना स्टार्ट करते हैं ऑईल को गरम कर लिया है अभ इसके अंदर हम एक एक ब्रेड रोल डालते हैं कर कहा को ही है और टार बैट रोल बिल्कुल अच्छी तरह से गोल्डन ब्रावन हो गया ओगा तेखिया बिल्कुल बहुत अच्छा कलर आया है और करारा भी स्वा TY over यह बिल्कुल अच्छी तरह से हो गया इसे टर्ण कर लेते हैं और गैस को आफ करते वे इसे हम निकाल लेते हैं इसला करते वे टीशू पेपर ले लेते जिसे एकस्ट्रा ओयल उस पर निकल जाएगा कि सारे ब्रेड रोल बहुत क्रिस्पी और बहुत यमी बना हुआ है आप इसी तरह इस रेसिपी को बनाए और आप भी ब्रेड रोल का मजा ले